नमस्ते मेरे भाईयो आज के इस वीडियो में बात करने वाला है कॉंप्लेक्स नंबर्स के डीमोस तेरम के टाइप नंबर 3 के सबसे ज़्यादा फेमस कोशन के उपर इस कोशन के खासेत है कि ये कोशन एक्जाम में बहुत बार आता है बट ये कोशन तुम लोग को बहुत ज स्टेटेजी बनाई है तुम्हें बस स्टेटेजी को स्टेब बाइस फॉलो करना है और कोई भी सम के एंसर को ऐसे चुटकियों में निकालना है शुरू करते हैं सबसे पहले तुम्हें कैसे पता चलेगा कि ये कोशन टाइप नंबर 3 को बिलॉंग करता है अब यहाँ पे उधर एंगल के साथ अल्रेडी कुछ ना कुछ मल्टीपलाइड है तो अगर ऐसा सिट्विशन है तो समझ जाने का ये क्वेशन इस टाइप का है बट फिर भी कभी-कभी लोगों को कन्फीजन होता है या तुम लोग को कभी-कभी कन्फीजन हो सकता है इसलिए बस एक क्व मुल्टीपल क्वेशन को प्रैक्टिस करो मुल्टीपल सॉल्फ एक्जांबल्स है वहाँ पर उनको प्रैक्टिस करो जिससे हर एक चीज़ मुमारे परफेक्ट होगी और तुमारे नाइन पॉइंटर सिक्योड हो जाएंगे अब आगे बढ़ते हैं अब यहाँ पे देखो Step No.1 क्या है're Expansion or Reduction अब हम Expansion का formula युश करेंगे या Expansion का formula यूश करेंगे क्योंख जो चीज़ हमें पूछे गई है is equal to यह पूप करना है प्तला basically इस चीज़ को हमें कभी साइन काई काई यूज करेंगे क्यूंकि यहाँ पर नों को साथ में नहीं लेंगे इसमें से किसी भी एक को लेगे और उसका एंसर निकलने के बाद फिर दूसरे को लेंगे और उसको आईड करेंगे बट को देड है मैं मैं तुम लोगों को बताऊंगा कॉस को लेते हैं ठीक है तो अगर कॉस को हमने लिया तो कॉस का फॉर्मिला एगा कॉस का फॉर्मिला क्या है जो भी है उसका उल्टा लिखेंगे मतलब कॉस ठीटा इस एकॉल टू एक्स प्लस वन अपॉन एकस ऐसे लिखेंगे अब ऐसा क्यों लिखा मैं तुम लोगों बाद में बताऊंगा अब इसलिए यह दोनों रेजट्यू सिक्स आ जाएगे मतलब this ratio 6 is equal to this ratio 6 मतलब यहाँ पर 6 है इसलिए मैंने ऐसा किया अब आगे बढ़ता है step number 2 F U P SU 0 F U P SU 0 इस गाने को अपने दिमाग में घुसेट दो और लॉक कर दो यह गाना बहुत ज़दा important है अब इसका क्या मतलब है F U मतलब होता है first unit first unit क्या है यहाँ पर X और उसके बाद P लिखा है P का मतलब power किसका power bracket का power इसलिए आपर 6 लिखेंगे उसके बाद क्या है SU SU का मतलब क्या होता है second unit 1 upon X और 0 ठीक है अब यहाँ पर मैंने कुछ दिया है arrow नीचे जा रहा है arrow उपर जा रहा है अब इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है इसको हम repeat करेंगे X और 1 upon X अब यहाँ पर FU का arrow नीचे जा रहा है मतलब यह 6 का 5 हो जाएगा और SU का arrow उपर जा रहा है तो 0 का 1 हो जाएगा ठीक है अब यह repeat होगा X 1 upon X यहाँ पर भी सेम गाड़ी आगे बढ़ेगी 5 का 4 हो जाएगा 1 का 2 हो जाएगा सेम चीज़ फिर से repeat होगी X 1 upon X यह कब तक repeat करना है मैं तुम लोग को बताऊँगा यह 3 और यह 3 X 1 upon X अब यहाँ पर यह 2 हो जाएगा और यह 4 हो जाएगा क्यूंकि 3 का 2 हो जाएगा 3 का 4 हो जाएगा क्यूंकि पहला नमबर नीचे जाता है दूसरा नमबर उपर जाता है इसलिए यह नीचे जा रहा है 3 उपर जा रहा है अब X यह 1 और यह 1 upon X अब यह तब तक करना है जब तक यहाँ पर 6 और 0 है तो उसका उल्टा नहीं आ जाता मतलब यहाँ पर क्या आएगा 0 और 6 यह आ गया जब ऐसा आ जाता है आपको आपकी गाड़ी रुका देनी है step number 3 क्या है coefficients अब coefficients मतलब यह पास्कल ट्रेंगल एक कैसे बनाते है 1 और 1,2,1 याद रखो और यहाँ पर 0 होता है तो 0 प्लस 1,1,1 प्लस 2,3,2 प्लस 1,3,1 प्लस 0,1,0 प्लस 1,1,1 प्लस 3,4,3 प्लस 3,6,3 प्लस 1,4,1 प्लस 0,1 और आगे बनते जाएगा इस चीज़ को अभी के लिए निगलेट कर दो यह क्यों मैंने लगा है मैं तुम लोग को बताऊंगा बाद में अब coefficients मतलब किस नंबर के लोग हम यहाँ पर डालेंगे अब यहाँ पर देखो पावर में के 6 है इसलिए 6 नंबर के जो coefficients है वो सब हम यहाँ पर डालेंगे इस इस अजिए 26 अगर यृफ यहाँ पर यहाँ पर चुक सायंस सारे सांस पॉजयिव होंगे को कुule यहाँ पॉज़िव फॉज़िव पॉज़िवップ पॉज़िव और यहाँ पर पॉज़िवफ थोड़ा एक सरी 6 उसके बाद प्लस anything raise to 0 is equal to 1 तो लिखने की ज़रूरत नहीं है 6 अब x raise to 5 upon x है तो x cut हो जाएगा और उपर 5 का 4 हो जाएगा इसलिए 6 x raise to 4 then plus 15 अब यहाँ पर x raise to 4 है और नीचे x raise to square है तो x square cut हो जाएगा और उपर x square cut हो जाएगा तो उपर x raise to 2 बचेगा तो इधर x raise to 2 plus 20 अब यहाँ पर x cube और नीचे x cube है तो x cube x cube cut हो जाएगा इसलिए आपर 20 बचेगा plus 15 अब यहाँ पर का x square cut हो जाएगा और नीचे x raise to 2 बचेगा इसलिए 15 upon x raise to 2 plus 6 अब यहाँ पर का x cut हो जाएगा और नीचे x raise to 5 का x raise to 4 हो जाएगा इसलिए 6 upon x raise to 4 ठीक है अब अगर तुम लोग को ऐसे यह नहीं समझ रहा है तो यहाँ पर इसको हम ऐसे लिखेंगे 6x into 1 upon x raise to 5 ठीक है तो यह कट हो जाएगा 5 का 4 हो जाएगा अब यहाँ पर हम अमारी गाड़ी थोड़ी सी रोग देंगे अब क्यों हमने अमारी गाड़ी रोकी अब यहाँ पर ध्यान से देखो तू कॉस यहाँ पर 6 और यह 6 अंदर गया तो यह आया ठीक है अब this is equal to this है राइट अब हमने मतलब कॉस का वैलिव तो निकाल दिया अब तो हमें साइन का फॉर्मिला यूज करना पड़ेगा मतलब साइन का फॉर्मिला क्योंकि कॉस के टाइम पर हमने कॉस का फॉर्मिला यूस किया था इसलिए हम लिखेंगे इसका उल्टा जैसे कमें आने बोला था टू आइक साइन ठीटा is equal to x minus 1 upon x और ब्रैकेट का हों ठीक है अब थोड़ा सा ध्यान से देखो यह तो जाएगा बट यहां पर ये जो है और यह जो है दोनों सेम है बिल्कुल बस माइनस यहां पर और यहां पर प्लस है अब इसका मतलब यह कि अंदर जो भी सारी के सारी चीज़े हैं यहां पर बी शेम वही होने वाली है बट सिफ एक चीज़ का फरक होगा साइन का अब वो कैसे फरक होगा यहाँ पर मैंने बोला था कि अगर पॉजिटिव है तो सारे साइन्स पॉजिटिव होगे बट अगर नेगेटिव है तो अल्टरनेट होगे मतलब प्लस माइनस प्लस माइनस और इसलिए जो इसका एंसर भी है तो इसका answer same होगा यह बट sign plus minus plus minus ऐसे होगा मतलब हम यहाँ पर लिख सकते हैं plus होगा starting गा x raise to 6 उसके बाद minus 6 x raise to 4 plus 15 x raise to square plus sorry यहाँ पर minus आएगा यहाँ पर गलती मत करना exam में ने तो गलतिया करके आओगे और फिर problem हो जाएगा 15 upon x square यहाँ पर minus 6 upon x 4 और minus plus 1 upon x raise to 6 यहाँ पर गलती होने के बहुत जादा chances है अब इसको भी solve करेंगे अब 6 जो वह अंदर जाएगा so that is 2 raise to 6 2 raise to 6 i raise to 6 i raise to 6 का मतलब i square into i square into i square i square i square का value minus 1 होता है so that is minus 1 into minus 1 into minus 1 minus 1 into minus 1 that is plus 1 और plus 1 into minus 1 that is minus 1 so that is the reason why हम यहाँ पर लिखेंगे minus और sin raise to 6 theta तो basically minus 2 raise to 6 sin raise to 6 theta का value आएगा यह और 2 raise to 6 cos raise to 6 theta का value आएगा यह अब हम क्या करेंगे इन दोनों को add करेंगे क्योंकि ultimately हमें cost raise to 6 theta और sign raise to 6 theta को add करके यह answer निकालना है अब यहाँ पे देखो इसमें cost raise to 6 theta है और sign raise to 6 theta है तो मतलब answer आने ही वाला है अब मैं क्या करता हूँ इन दोनों answers को यहाँ पर separately लिख दता हूँ 2 raise to 6 और यह bracket में आ जाएगा और यह minus 2 raise to 6 है इसको में मैं इधर लेकर जाओगा that would be 1 upon I mean minus 1 upon 2 raise to 6 और bracket में यह हो जाएगा अब इस minus को मैं अंदर लेकर जाओगा तो सारे के सारे साइन से चेंज हो जाएगे इसलिए आप प्लस था माइनस आ गया माइनस का प्लस हो जाएगा प्लस का माइनस हो जाएगा माइनस का प्लस हो जाएगा और प्लस का माइनस हो जाएगा अब आगे बढ़ते हैं यह rough करना मत बूलना एक्जाम में एक separate step पी लिख देना ठीक है? है है फिसे दोनों से एक दम systematically step by step डाला है फिर भी अब आगे बढ़ते हैं हमने क्या question में सुना था दोनों को हमें add करना है इसलिए इन दोनों को हम add करेंगे बट एड जब हम करेंगे तो ये प्लस ये आ जाएगा पूरा इसलिए हम क्या करता है इसको और इसको कॉमन लेते हैं तो इसलिए हम सबसे पहले लिखते हैं कॉस्ट इस सिक्स टिटा प्लस साइन डिश्ट शिक्स टिटा अब वह फीलिंग आ रहे हैं हमारे पास इसको हम कॉमन ले लेगे तो रिश्ट शिक्स और ब्रैकेट में अब एवेंजर्स एंड गेम होने वाला है ये पूरा का पूरा कॉपी कर देंगे और उसके बाद ये सिक्स और माइनस एक्स रिश्ट शिक्स अब ये ठीक है ये देखो ये ये कट हो जाएगा ये ठीक है ये ये कट हो जाएगा ये ठीक है ये और ये कट हो जाएगा एक्जाम में ऐसा डायरेक्ली मत करना ठीक है इसके बाद ये लिखना और उसके बाद काट कूट करना अब एक बढ़ते हैं इसको प्लस इसको डाँस 12 x distractions 4 उसके बाद ये प्लस ये प्लस फॉर्टी उसके बाद ये प्लस ये डाँस ट्वेल्फ वन अपॉन एक्स दिश्ट फोर और बस इतना ही है ओके अब यहां पर हम क्या करेंगे यहां पर देखो यह और यह बहुत ज़्याद सिमिलर है इसलिए हम इन दुनों को साथ में लिखेंगे अब यहां पर देखो ट्वेल्फ ट्वेल्फ कॉमन निकल रहा है इसल 12 एक्स दिश्ट फोर प्लस वन अपॉन अपॉन आपॉन एक्स दिश्ट उफ पलस फोर खॢब सथ कική अपेछ et at इसलिए मैं यहाँ पर लिखूंगा वन अपॉन ट्रीटा क्योंकि एंड के जगे पर 4 है और प्लस 40 इस इकॉल टू 1 अपॉन 6 अब यहाँ पर ध्यान से देखो अब यहाँ पर हम 12 को 2 के साथ मल्टिप्लाइ कर देंगे एंड डैट वोड बी 24 कॉस फोर ठीटा प्लस 40 अब जो हमें प्रूफ करना है उसमें से हमारे पास कॉस फोर ठीटा आ चुका है अब मैंने किस नंबर के साथ इसको और इसको डिवाइड किया तो मेरे पास यहाँ पर 3 आएगा और यहाँ पर 5 आए है ठीक है तो इसलिए यहाँ पर 8 आएगा और यहाँ पर 3 आ जाएगा क्योंकि 3 एट जा 24 और यहाँ पर 5 आएगा क्योंकि 5 इंटू 8 डैट इस 40 तो 8 अपॉन टूरेज तो 6 डैट इस 8 अपॉन 64 डैट इस 1 अपॉन अपॉन एट डिवाइड पा सिक्स्टिवर कितना होता ह है एट एट इसा 64 ठीक है और इधर 3 कॉस फोर ठीटा प्लस 5 हैंस प्रूव अब मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि तुम्हें यह वीडियो कैसा लगा तुम्हारे आजू बाजू दो प्लेलिस्ट आएंगे एक मॉडल वाइस प्लेश्ट है एक सब्जेक्ट वाइस प्ल करने है उस हिसाब से प्लेश्ट को चूश करो उस प्लेश्ट के नोट्स करीदो और पढ़ाई करने को चालो कर दो थैंक यू फॉर जिन्स वीडियो हैव नाइस रेग बाए